महिमा, आप डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं, बताइए क्या तैयारी है आपकी?
के शब्दों में अ, मैं भाजपा की राजनीति की परिभाषा कर दूँ कि मैं तो भोला भाला वसीम और वो फनकार सियासत का, उसके जब घटने की बारी आई मुझको जोड़ लिया। तो आज जिन तीन राज्यों में चुनावों की घोषणा हुई है वहाँ पर भाजपा की जो परिस्थिति है वो कुछ इस प्रकार की है और इस तरह से वो लोग अपना वहाँ पर जो वर्चस्व बनाया हुआ है।
अच्छा महिमा, मुझे पता नहीं था ये वकील शेरो शायरी भी करते हैं।
जितना वो अ, नहीं दे, ये देखिए कवियों की और शायरों की बातों में तो आपको जीवन के वो फलसफे मिलते हैं और उस अंदाज में मिलते हैं कि जिसको कहा भी जाए और सोचा भी जाए और जनता को भी सोचने पर मजबूर किया जाए।
हम्म।
एक अभी बात भाजपा के प्रवक्ता ने कही, इससे पहले कि मैं अपने और सारे बिंदु कहूं, उस बात की उस त्रुटि को जरूर सुधार कर दूं। उन्होंने कहा कि हिमाचल में एक प्रतिशत का अंतर है। हिमाचल में भाजपा ने पांच प्रतिशत का वोट शेयर खोया है, पांच प्रतिशत ड्रॉप है भाजपा के वोट शेयर में। इसलिए जनता को बरगलाने की अपनी संस्कृति को आप जारी रखें, हम आपकी बातों को रिफ्यूट करते रहेंगे और उनको उनका सच जनता के सामने लाते रहेंगे। वो हमारा कर्तव्य है, हम करते रहेंगे। अभी सभी के बिंदु मैंने सुने, सारी बातें अपनी अपनी जगह ठीक हैं कि चुनाव जो है ये एक निरंतर चुनाव के मोड में देश को ले आई है भारतीय जनता पार्टी। जो एक तरफ ये one one nation one election की बात करते थे, जुमलों में ये पारंगत हैं बड़े, ये बात करते हैं। कल कल और तो आपने देखा दो दिन की मीटिंग हुई, मैं उसको मोदी एडमिरेशन सोसाइटी बोलती हूँ, ये बोलते होंगे उसको नेशनल मीटिंग, मैं उसको मोदी एडमिरेशन सोसाइटी बोलती हूँ। भाजपा, आज की भाजपा जो है वो खुद सिर्फ एक ही नाम के इर्द गिर्द, जिसको ये बोलते हैं मजबूत नेतृत्व है, इनको भी याद दिला दूं और देश को याद दिला दूं कि हमारा संविधान बाई कैमरल बाई कैमरल डेमोक्रेसी देता है हमें कि दो हाउसेस हैं हमारे पास, दो सदन हैं और उनमें जनप्रतिनिधि चुनकर के आते हैं, वो जनप्रतिनिधि आगे फिर अपना प्रधानमंत्री चुनते हैं। इसीलिए जो भी जब ये बोलते हैं कि विपक्ष के पास कोई चेहरा नहीं है, विपक्ष के पास क्या किसी के पास भी चेहरा होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हर क्षेत्र से, हर हलके से जो प्रतिनिधि चुनकर के आएगा वो वहां के मुद्दे लेकर के संसद में आएगा और वो सारे सांसद मिलकर के प्रधानमंत्री चुनेंगे जो उन मुद्दों का नेतृत्व करेगा। न कि ये कोई देखिए कोई फिल्म जगत में हम बात नहीं कर रहे जहां चेहरे की लोकप्रियता पर ही मात्र हमको बात करनी चाहिए। अब ये बात कर रहे थे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की भी और विशेषज्ञों ने भी बात की। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में सबसे बड़ी आप देखेंगे जनसंख्या जो है वो ट्राइब्स हैं वहां पर। देखिए ये लोग तो मेजोरिटी और, और माइनॉरिटी में बात करने वाले लोग हैं। ये वो लोग हैं जिनके नेतृत्व में आपको अल्पसंख्यक समुदाय से इनके मंत्रिमंडलों में आपको एक भी मंत्री भी नहीं मिलेगा। और ये वो लोग हैं जो इस देश के अंदर सीएए जैसे कानून ला रहे हैं, यूसीसी की आज बात कर रहे हैं, जबकि इनके अपने जो लॉ कमीशन बैठाया था उसके अधिकारी ने ये कहा था, जस्टिस बी एस चौहान ने, कि इसकी ना अभी आवश्यकता है ना ही ये अभी वांछित है। और उस यूसीसी के अंदर 200 से ज्यादा जो आदिवासी समुदाय हैं उनके जो निहित जो उनके इंटरेस्ट्स हैं, उन, उनके मुद्दों का किस तरह से मर्दन किया जाएगा उसके ऊपर कोई स्पष्टीकरण नहीं है। तो ये 2024 को, 24 को लेकर अयोध्या की बात करते हैं या ये यूसीसी की बात करते हैं, ये जो तमाम मुद्दे हैं जनता को सोचने चाहिए कि मात्र मोदी जी का चेहरा देख करके आप लोकतंत्र को जीवित नहीं रख पाएंगे। यदि आपको लोकतंत्र का भविष्य देखना है तो आपको तमाम मुद्दों को देखना होगा। आज हमने तेजस्वी सूर्या की खबर सुनी है। तेजस्वी सूर्या ने एक जहाज का जो है दरवाजा खोल दिया, इमरजेंसी एग्जिट, और सिविल एविएशन मिनिस्टर ने आकर के बोल दिया हम, उन्होंने माफी भी मांग ली है। क्या ये आप करते मानक जी, या मैं करती, या इस पैनल पे बैठा कोई और व्यक्ति या कोई आम व्यक्ति कर देता, तो क्या माफी भर से काम चल जाता? नहीं चलता। ये है भाजपा और ये है भाजपा का चरित्र।
तो आप क्या चाहते हैं, आपकी क्या मांग है उस पर?
आ, क्या कहा आपने?
आपकी क्या मांग है फिर उस पर जो तेजस्वी सूर्या वाला आप मुद्दा उठा रही हैं?
पर, पर कार्रवाई होनी चाहिए, कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। उस प्लेन के अंदर बैठे हुए सभी यात्रियों का जो समय व्यर्थ हुआ, जो सिक्योरिटी ब्रीच वहां पर हुआ, सिक्योरिटी ब्रीचेस की बात भाजपा करती है, हम तो ये बता रहे हैं कि प्रत्यक्ष है, सिविल एविएशन मिनिस्टर ने पुष्टि कर दी, लेकिन उसके ऊपर माफी भर से वो चाहते हैं कि काम चल जाए। तो ये इन लोगों का जो, जो, जो तरीका है वो ये है। आज आचार संहिता की बात हुई है, आचार संहिता लग गई तीन राज्यों के अंदर, लेकिन आप देखेंगे कि राणिप में जो हुआ था गुजरात के अंदर, जिसके ऊपर हम शिकायत दर्ज करा चुके, सब कुछ हो गया, चुन-, चुनाव आयोग ने उसके ऊपर कोई कदम नहीं उठाया। राणिप में भी कोई कदम नहीं उठाया था, आज तेजस्वी सूर्या हैं उन पर भी कोई कदम नहीं उठाया। प्रज्ञा ठाकुर बोल देती हैं कि अ, अ, जो है आप चाकू, अपने चाकुओं को धार लगा लो, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती है। बल्कि भाजपा के अंदर जितनी ज्यादा आप नफरत की राजनीति करते हैं उतना आप ऊंचे मकाम पर पहुंचते हैं। ये है भाजपा की।
ओके महिमा, महिमा मैं तो सोच रहा था कि आप दावा करेंगे कि ये तीनों राज्य भी आप जीतेंगी, नॉर्थ स्टेट्स आप जीतेंगी और 24 में भी आप जीतेंगी।
तो आज बिल्कुल, आप देखिए इन तीनों राज्यों, इन तीनों राज्यों में आ, देख लोकतंत्र है आ, मानक जी, आज लोकतंत्र को जीवित रखने के लिए बात करने की आवश्यकता है, वो मैं कर रही हूं।
आप चुनाव के बारे में नहीं बोल रही हैं।
और इन तीनों राज्यों में हम पूरी जी जान से लगे हुए हैं आदिवासी समुदायों के अधिकारों को बचाने के लिए, उनके मौलिक अधिकारों को बचाने के लिए और संविधान को जीवित रखने के लिए। आ, हम लोग हमारे आ, बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से कार्य, कार्यरत हैं, कार्य, आ, अपने कर्तव्य परायणता से कार्य कर रहे हैं और आ, पूरी उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से एक वक्त हमारा वहां वर्चस्व रहा था, जिस तरह से Congress की नीतियों को वहां लोग पसंद करते थे, आज आप देखेंगे हमारे मैनिफेस्टोज भी सामने आएंगे, हमारी गारंटीज सामने आएंगी। हिमाचल के लोगों को हमारी 10 गारंटीज समझ में आई थी, 10 वायदे समझ में आए थे। उसी प्रकार से इन तीनों राज्यों में भी Congress की जो गारंटीज हैं वो लोगों को समझ में आएंगी और Congress को लोग प्रबल करेंगे, Congress को लोग अपने, अपना मत देंगे और Congress वहां से विजयी होकर के निकलेगी।
ओके।
ये आप देखेंगे जब 2 मार्च को।